हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज मैं आप सबके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आऊँ जिससे आप अपने सामान तो बचा ही सकते हैं और अपने खाने को भी स्वादिष्ट बना सकते। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा सा भी अच्छी लगे, यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जब भी हम फ्रेंड इस तरह से सब्जियां हम लोग बनाते हैं तो सोचते हैं कि ये कड़ू हो तो अच्छा हो। अगर हमारे घर में बच्चे होते हैं तो बच्चे कड़ू नहीं खाते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो आप इसको खा भी सके और थोड़ा आपको तीखा भी मिल जाए, उसके लिए आपको लेनी है हरी मिर्च। हरी मिर्च लेनी है फ्रेंड, लेकिन इसको इस तरह से लेनी है, मतलब इसको जो उसका डंठल होता है उसको तोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, इसको ऐसे ही डालना है, क्योंकि अगर आप इसका डंठल तोड़ देंगी तो ये गल जाएगा और गलने में ये तीखापन इसमें मिल जाएगा सब्जी में। तो आप इसको नहीं तोड़ेंगी तो ये ऐसे ही रहेगा। जब आप सब्जी बनाएंगी, सब्जी निकाल भी लेंगे तब तक ये बिल्कुल भी गलेगा नहीं, अच्छे से आपका ऐसे ही रहेगा, जो आपकी सब्जी में बिल्कुल भी मिक्स नहीं होगा और आपकी सब्जी कड़ू बिल्कुल भी नहीं होगी। जब भी आप मसाला एकदम से आपका पक चुका हो तब इसको डालना है आपको। ये देखिए फ्रेंड, इसी तरह से आपको करना होगा और आपको अलग से सब्जी बिल्कुल भी नहीं बनानी होगी। आप यही सब्जी अपने बच्चों को भी दे सकते हैं और आप भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड, आपका बहुत ही काम इजी हो जाएगा, बिल्कुल ही आसान तरीका है। क्या होता है फ्रेंड, जब हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं और वो तीखा नहीं खाते हैं तो हमको उनको अलग से सब्जी बनाकर देनी पड़ती है। तो फ्रेंड, इसके लिए अगर आप ये ट्रिक का यूज करेंगी तो आप आराम से इसकी सब्जी बनाकर बच्चों को भी खिला सकती हैं और ख़ुद भी खा सकती हैं या पूरी फैमिली भी अच्छे से खा सकती है। तो फ्रेंड, ये टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब इस तरह से सब्जियां हम बनाते हैं तो क्या करते हैं, उसमें इस तरह से इसको हम सब्जी तो बहुत ही अच्छे तरीके से भुनेंगे, बहुत ही अच्छे से मसाला इसमें डालेंगे, लेकिन क्या होगा, जब भी हम इसमें पानी डालते हैं तो ठंडा ही पानी इसमें डाल देते हैं। तो फ्रेंड, कभी भी हमको सब्जी में ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना होता। इससे क्या होता है फ्रेंड, सब्जी तो पक चुकी होती है और ठंडा पानी डालने से ये सब्जी बिल्कुल ही अच्छा स्वाद इसका बिल्कुल भी नहीं आता है। इसके लिए आपको एक काम करना होगा, आपको अलग से गैस खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। आपको क्या करना होगा कि जिससे आप इस प्लेट को इस तरह से आप जिसे सब्जी बनाती हो आप उसको इस तरह से ढक दीजिए। ढकने के बाद आप एक बर्तन लीजिए, उसमें इस तरह से पानी डाल दीजिए। अभी बहुत थोड़ी देर में देखिएगा ये पानी गर्म हो जाएगा। आप सब्जी थोड़ी देर तो भूनती ही होंगी, भुनने पर ही आप इसको ऐसे ही रख दीजिए। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इसी तरह से आपको रख देना है। ये अच्छे से जब तक आपको सब्जी पानी में सब्ज़ी डालना होगा तब तक ये अच्छे से गर्म हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि इसके जो पानी मैंने रखा था उसमें देखिए भाप की तरह बनने लगा है, तुरंत बनने लगता है और ईजिली आपका पानी अच्छे से ये गर्म हो जाएगा। जब तक आपकी सब्ज़ी एकदम से अच्छे से भुनेगी तब तक ये अच्छे से गर्म हो जाएगा। बहुत ही आसान है, कोई भी झंझट आपको नहीं करना है, ना ही आपको गैस एक्स्ट्रा इसमें लगता है ना कुछ लगता है और आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और अच्छी बनेगी। बहुत ही यूजफुल ट्रिक है फ्रेंड, इसे ज़रूर यूज कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको इसको कर देना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब ये अच्छे से पानी गर्म हो चुका है। अब हम सब्जी को इस तरह से चलाने के बाद पानी को इसमें डाल देना है और इसको ऐसे ही रख देना है। बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड, ज़रूर यूज कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब इस तरह से हम बेसन लेते हैं और हमको कुछ बनाना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, इसको हाथ से निकाल लेते हैं। और कभी-कभी मन होता है कि इसको हाथ से बिल्कुल भी हम ना निकालें और हमारा हाथ साफ-साफ रहे और ये निकल भी आए। तो आप जिससे ये
बेसन वेसन फेंटती हैं वो आपके पास हो तो इस तरह से आप लीजिए और उसको इस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में जिस तरह से मैं इसे घुमा रही हूँ उस तरह से आपको घुमाना है और इसको निकाल लें। ये देख सकते हैं आप फ्रेंड, इस तरह से आपको घुमाना है और बहुत ही आसान तरीके से ये निकल आता है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इसी तरह से आपको निकाल लेना बहुत ही इजी है फ्रेंड, ये बिल्कुल भी आपके हाथ में नहीं लगेगा। आप इसको ऐसे ही गोल दीजिए और ऐसे ही निकाल लीजिए, ये आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगा। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड, इसे ज़रूर यूज कीजिएगा। तो तो फ्रेंड, ये ट्रिक आपको अच्छी लगी है तो कमेंट कीजिएगा। ऐसे ही अच्छी टिप्स मैं आपको देती रहूँगी। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। कितनी गर्मी होने लगी है, अपने घर में या पंखा चला लो या कूलर चला लो, किसी से भी राहत नहीं मिलती है। तो फ्रेंड, अगर आपको रात में नींद ना आती हो, आपको गर्मी की वजह से आपके घर में एसी ना लगाओ, तो आप एक काम कीजिए जिससे आप बहुत ही आसानी से सो सकते हैं बिना एसी के,
आपको ठंडी ठंडी राहत मिलती रहेगी। तो फ्रेंड, उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको अपना बेडशीट बस आप इसको आधे एक घंटे के लिए ऐसे ही अपने फ्रीजर में रख देना है। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ, आपको इसको पॉलीथीन में ही कर कर रखना है, वरना ये गीला हो जाएगा बिल्कुल ही। तो आप इसे पॉलीथीन में ही कर कर रखिएगा। ये देख सकते हैं फिर इस तरह से आपको फ्रीजर में इसको रख देना है और आपको आधे घंटे बाद इसको इस तरह से निकाल लीजिए, ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब क्या करेंगे फ्रेंड, इस तरह से हम अपने पन्नी से इसको निकालेंगे। उसके बाद में इसको हम अपने बेड पर रात के टाइम इसको बिछा लेना है। रात के टाइम अगर सोना होता है, ठंडा ठंडा रहेगा तो बहुत ही अच्छा होगा। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से ये एकदम से ठंडा हो चुका है। अब इसको हम बिछा लेंगे जब आपको सोना हो। ये देख सकते हैं फ्रेंड, पूरा बेडशीट मैंने बिछा लिया है, बिल्कुल ही ठंडा है। आप इस पर सोएंगी तो आपको तुरंत ही नींद आ जाएगी। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड गर्मी में।
तो फ्रेंड, आपको इनमें से सबसे अच्छी कौन सी ट्रिक लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अब ऐसे ही अच्छी अच्छी ट्रिक आपके सबके लिए मैं लेके आती रहूँगी।
तो फ्रेंड, अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आई हो, यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ओके बाय फ्रेंड, वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।